नमस्कार वेब दुनिया नियूस में आपका स्वागत है और रज़र डालते हैं आज की प्रमुक खबरों पर परसन ओफ दे येर की दौड में आये सरगना बगदादी भी दुनिया की मश्यूर पत्रिका टाइम ने इस साल परसन ओफ दे येर के लिए जिन अंतिम आठ दावेदारों का चुनाओ किया है उसमें इसलामिक स्ट्रेट का सरगना अबूबकर अलबगदादी भी शामिल है टाइम पत्रिका के संपादकों ने 2015 परसन ओफ दे येर के लिए अंतिम आठ दावेदारों को सुचिबत किया है शुरवाते 58 दावेदारों में प्रधानमंत्री नरेन मोदी, रिलाइंस इंडस्ट्री के प्रमुख मुकेश अंबानी और गूगल के भारती मुलके CEO सुंदर पिचाई के नाम भी शामिल है ट्विटर पर अमिताव और शारुक से पीछे प्रधानमंत्री नरेन मोदी प्रधानमंत्री नरेन मोदी के पदभार संभालने के बाद से ट्विटर पर उनके फॉलोर्स की संक्या चार गुनी बढ़ गई है लेकिन अब भी वहां अमिता बच्चन और शारुक खान से पीछे हैं अमिता बच्चन 1.81 करोड फॉलवर के साथ पहले स्तान पर है जबकि मोदी के 1.64 करोड फॉलवर्स है और वहां सबसे अधिक फॉलो की जाने वाली तीसरी भारती हस्ती है पिछले साल प्रधान मंत्री के पदभार संभालने के समय उनके फॉलवर्स की संख्या 40 लाग थी मोदी सूपरस्टार शारुक खान से जादा पीछे नहीं है जिनकी ट्वीटर पर 1.65 करोड फॉलवर्स है बीजिंग में वायू प्रधिशन से रेड अलर्ट स्कूल बंद चीन की राज़णी बीजिंग में भैयंकर वायू प्रधिशन को लेकर वर्ष का पहला रेड अलर्ट जारी किया गया चेतावनी जारी होने के साथ ही आधिकारियों ने स्कूलों को बंद करने तथा वीशेश प्रकार के वहानों और फैक्टरियों पर प्रतिबन लगाने का आदेश जारी किया है 2.2 करोर से जादा जनसंग्या वाला यहां शहर धुन की माटी की चादर की तैह में छुपा हुआ है और आने वाले महिनों में सिती और खराब होने की आशन्ग का है सरकारी सवाद समीती शिन्हुआ की खबर के अनुसार बीजिंग ने वायू प्रदुशन संबंदी अलट को नारंगी रंग से बढ़ा कर सरवादेक लाल कर दिया है